हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का welcome है आपके और हमारे यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, जैसा कि आप सभी लोग को पता होगा, Sahara refund portal के माध्यम से देश के उन सभी लोगों को पैसे वापस किए जा रहे हैं जिन जिन लोगों का पैसा सहारा इंडिया में इन्वेस्ट किया गया था। इसी के रिगार्डिंग दोस्तों बहुत सारे लोगों का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है कि कितने पैसे दिए जाएंगे, साथ ही साथ क्या term and condition है, साथ ही साथ दोस्तों और भी बहुत सारे चीज़ें हैं जिसकी जानकारी बहुत ही ज़रूरी है, इस जानकारी से ज्ञात होना। को एक कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूं। अगर आप सभी लोगों ने सहारा इंडिया में पैसे को निवेश किया था, यानी कि पैसे को जमा किया था, तो को पैसा किस प्रकार से मिलेगा, कौन-कौन से term and condition है, कितने पैसे मिले जाएंगे, साथ ही साथ दोस्तों जिनके भी नाम से सहारा इंडिया में पैसे को निवेश किया गया था अगर उसकी डेथ हो चुकी है तो उस कारण की वजह से किन-किन को पैसे मिलेंगे, जितने भी क्वेश्चन है आप सभी लोग के सारे क्वेश्चंस का जवाब इस वीडियो में आप सभी लोग को पता चल जाएगा। जानकारी लेने से पहले दोस्तों ये जो मैं आंकड़े आप सभी लोग को बता रहा हूँ इसका समझ होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले दोस्तों बात करें तो 10 करोड़ लोगों ने सहारा इंडिया में पैसे को निवेश किया था, जो कि अलग-अलग सोसाइटीज़ के अंतर्गत आती है। साथ ही साथ दोस्तों सहारा इंडिया जो कंपनी है वो डूब चुकी थी, तभी दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था और जितना भी पैसा है लगभग 24,000 करोड़ रुपए सेबी को दे दिए गए थे। और सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आया हुआ था कि सेबी के द्वारा ही भारत में जितने भी व्यक्ति हैं, जिन व्यक्तियों ने सहारा इंडिया में पैसा को इन्वेस्ट किया है, उन सभी लोगों का पैसा उन लोगों को वापस कर दिया जाएगा। बट दोस्तों सेबी के पास कोई भी ऑनलाइन रिकॉर्ड नहीं था, तब कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंटेशन नहीं था जिससे कि ये प्राप्त हो सके कि किन किन व्यक्तियों ने कितने पैसे निवेश किए हैं। रिगार्डिंग दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बताया गया था कि ट्रायल बेसिस पे 5000 करोड़ रुपए लोगों को देने चाहिए, जिसके अंतर्गत एक नई पोर्टल की शुरुआत भी होनी चाहिए कि ट्रायल बेसिस पे 5000 करोड़ रुपए लोगों को दिए जाएंगे, जिसमें कि जितने भी लोगों ने सहारा इंडिया में पैसे निवेश किए थे उन सभी लोगों का ऑनलाइन रिकॉर्ड ले लिया जाएगा। जिन भी व्यक्तियों ने जितना भी पैसा आप सभी लोगों ने जमा किया था या जितना भी पैसा निवेश किया था सहारा इंडिया में, उनका सारा रिकॉर्ड ले लिया जाएगा कि आप लोगों ने कितना निवेश किया था, उस डेट में निवेश किया था, आपका पासबुक नंबर क्या था, वे सारा रिकॉर्ड आप सभी लोग का ले लिया जाएगा। कि दोस्तों होते हुए दिख रहा है Sahara refund portal भी लॉन्च हो चुका है। साथ ही साथ दोस्तों एक बड़ी घटना ये हुई कि माननीय गृह मंत्री जी ने एक घोषणा की कि प्रत्येक व्यक्ति जिन जिन लोगों ने सहारा इंडिया में निवेश किया था उन सभी लोगों को प्रथम चरण पे सिर्फ दस हज़ार रुपये ही दिए जाएंगे। ऐसे में दोस्तों काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनका 10 लाख 12 लाख रुपया जमा हुआ है और वो लोग दोस्तों काफ़ी हताश हैं, निराश हैं कि उन लोगों को सिर्फ सिर्फ दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों सहारा इंडिया का जितना भी पैसा है वो सारा पैसा सेबी के पास रखा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के अनुसार 5000 करोड़ रुपए अभी ट्रायल बेसिस पे दिया जा रहा है, जिससे कि देश की सभी जनता का ऑनलाइन रिकॉर्ड लिया जा सके कि किन किन लोगों ने कितना निवेश किया है, वो सारा डिटेल्स उस पोर्टल पे फिल करना पड़ेगा और धीरे धीरे दोस्तों लोग का जो इंस्टॉलमेंट है उसको दे दिया जाएगा।
तो प्रथम चरण पे दोस्तों आप सभी लोग को दस हज़ार रुपये ही मिलेंगे, भले ही आप सभी लोग एक लाख, दो लाख, पाँच लाख आप लोगों ने निवेश किया हो, आप सभी लोग को प्रथम चरण पे दस हज़ार रुपये ही दिए जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों पूरा फंडा जो कि मैंने आप लोग को बताया। अब कुछ term and condition के बारे में हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहला नंबर दोस्तों, online refund portal में claim करने से पहले ये ज़रूर ध्यान रखें कि आप सभी लोग का जो आधार कार्ड है वो मोबाइल नंबर के साथ लिंक होना चाहिए। सेकेंड नंबर दोस्तों, आप सभी लोग का जो बैंक अकाउंट है वो भी आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स का पैसा आप सभी लोग को मिलता है वो डायरेक्ट डीबीटी के माध्यम से आप सभी लोग को मिलता है, जिसका मतलब होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, जिसमें कि दोस्तों आधार कार्ड के बेसिस पे आप सभी लोग का पैसा आप सभी लोग के बैंक अकाउंट में डिपॉजिट किया जाएगा। थर्ड नंबर बात दोस्तों कि अगर आप सभी लोग का claim का जो पैसा है अगर वो पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल मेरा जो claim का पैसा है मैंने दो लाख रुपए निवेश किए थे, तो उस केसेस में दोस्तों जो कि पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा होते हैं दो लाख, उस केसेस में मुझे अपना पैन कार्ड देना पड़ेगा। तीन term and condition है जो कि मैंने आप लोग को बताया। साथ ही साथ दोस्तों काफ़ी सारे लोगों का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन का जवाब देना मुमकिन नहीं है, बट कुछ सिलेक्टेड ऐसे क्वेश्चन है जिसका जवाब दिया जा सकता है। पहली जो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन मुझे लगी, अगर कोई व्यक्ति सहारा इंडिया में अपने पैसे को निवेश किया था और किसी कारणवश उसकी मृत्यु हो चुकी थी, क्या उनका पैसा नॉमिनी को मिलेगा? तो 110% दोस्तों उनका पैसा नॉमिनी को मिलेगा। लेकिन इसके रिगार्डिंग दोस्तों अभी किसी भी प्रकार का कोई भी पोर्टल में अपडेशन नहीं किया गया है। साथ ही साथ माननीय गृह मंत्री जी ने भी अब विस्तार में कोई बात नहीं की है। साथ दोस्तों अभी आप सभी लोग ऑनलाइन claim ना करें, क्योंकि कल के डेट में ही ये पोर्टल को लॉन्च किया गया है और दोस्तों पोर्टल अच्छे से वर्क नहीं कर रही है। जब भी दोस्तों ये पोर्टल अच्छे से वर्क करने लगेगी तो मैं आप लोग को एक डेडिकेट वीडियो ले आऊँगा कि किस प्रकार से आप सभी लोग को ऑनलाइन claim करना है। तो इस वीडियो में आशा करता हूँ आप सभी लोग के सारे क्वेश्चंस का आंसर पता चल गया होगा कि कितने पैसे मिलने वाले हैं, क्या-क्या term and condition होने वाली है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।